नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, पहला पानी आपकी गन्ना फसल पौधा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उस टाइम किसान भाई अपनी गन्ना फसल में खादों की भरमार कर देते हैं और उसका परिणाम ये होता है कि आपकी जो गन्ना फसल है, आपका जो गन्ना पौधा है, उसमें बीमारियाँ ज़्यादा जन्म ले लेती हैं और आगे चलकर भी जब बरसात का सीज़न शुरू होता है तब भी उसमें बीमारियाँ ज़्यादा आ जाती हैं। उसका कारण यही होता है कि उसको हम अभी से जन्म दे देते हैं। क्या कारण ऐसे बनते हैं कि पहले पानी पे ही ज़्यादा खाद लगाने से हमारी जो गन्ना फसल है उसमें ज़्यादा बीमारियाँ अब भी आएँगी और बरसात के सीज़न में भी आएँगी। तो इन्हीं की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। मेरे प्यारे किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने ए फोर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर दें। किसान भाइयों, आपने देखा होगा कि गन्ना पौधा की बुआई के दौरान आप तरह तरह के उर्वरक डालते हैं, जैसे कि फास्फोरस हो गया, आपका नाइट्रोजन हो गया, पोटास हो गया, कई तरह के कीटनाशक भी हो गए हैं। और जब आप ये बुआई के दौरान दे देते हैं तो आपने देखा होगा लगभग 25 से एक महीने में आपका जो गन्ना पौधा है वो जम कर के तैयार हो जाता है, उसका जमाव हो जाता है और आप पहले पानी की तैयारी कर लेते हैं। तो आप ये सोच कर के देखिए, हमने जितना खाद गन्ना पौधे को बुआई में दिया था, क्या वो एक महीने में सारा का सारा गन्ना पौधे को मिल गया होगा? तो आपका जवाब होगा नहीं, क्योंकि उस दौरान उसकी हाइट भी इतनी नहीं होती और पूरा का पूरा गन्ना पौधे का जमाव भी नहीं होता, काफ़ी तो नीचे ही रहता है। जब पहला पानी आ जाता है और ज़मीन सुख्त होती है, सूख जाती है, तब भी उसका जमाव होता रहता है। तो बात क्लियर ये हुई कि गन्ना पौधा को एक महीने में जितने हमने खाद डाले थे वो सारा का सारा उसका नहीं मिला, अभी वो ज़मीन में ही है। तो जब हम पहला पानी लगाते हैं तब उसकी जो मात्रा है वो आपके गन्ना पौधे को मिलने चालू हो जाती है। अब होता यह है कि किसान भाई जब पहला पानी लगाते हैं तो उसमें टेलरिंग की भी दवाई डालते हैं, उसमें बढ़वार की भी दवाई डाल देते हैं, कीटनाशकों की भी भरमार कर देते हैं। तो ऐसा करने से आपके गन्ना पौधे को ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा बल्कि नुकसान होगा। उदाहरण इसका ये है कि आपने देखा होगा कि कोई व्यक्ति है और यदि उसे हम खाना भी दे दें, आइसक्रीम भी दे दें, फल भी दे दें, ठूस ठूस के भर ले मेरे भाई, ऐसी स्थिति उसकी पैदा कर दें तो उसको वो जो खाना होगा वो लगेगा नहीं बल्कि उसको नुकसान होगा और उसका पेट भी ख़राब हो सकता है। ठीक पौधे की भी स्थिति वही होती है कि जब हमने बुआई के दौरान इतने सारे खाद उसको दे दिए हैं और पहले पानी पर भी हम खादों की भरमार कर दें तो आपका जो पौधा है वो मुलायम हो जाएगा, उसमें रोगों की भरमार हो जाएगी और फ़ायदा होने के बजाय उसमें नुकसान हो जाएगा। तो आपको करना क्या है कि खाद तो आपको देने ही है, तो इसमें आप ज़्यादा खादों के चक्कर में न पड़ें क्योंकि हमने पहले दे चुके हैं। तो इसमें आप क्या करना है कि पहला पानी लगाने से पहले उसमें 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया लगाइए। इसके अलावा 10 केजी सागरिका लगा दीजिए। सागरिका एक नेचुरल खाद है और इसका ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं होता, बल्कि आपके गन्ना पौधे में ये हर तरीके से काम करता है। इससे टेलरिंग भी ज़्यादा होगी, गन्ना पौधा आपका स्वस्थ होगा, ये उसको शारीरिक रूप से जैसे व्यक्ति मजबूत हो जाता है उस तरीके से ये काम करेगा। इसके अलावा एक धनजाइम आता है पाँच के जी प्रति एकड़ के हिसाब से, ये धानुका कंपनी का है, इसे भी आप इस्तेमाल कर कर सकते हैं। इसके अलावा जिसने भी जो खाद आते हैं अलग अलग कंपनी का आते हैं, जिसके पीछे जाइम लगा हो, ऐसा खाद का प्रयोग करें केवल यूरिया के साथ। यूरिया लगा दीजिए और ये लगा दीजिए, तो इससे आपका जो गन्ना पौधा है वो मजबूत भी होगा और खादों की ज़्यादा भरमार भी नहीं होगी और जो भी उसको तत्व चाहिए इन दोनों ही खादों से मिल जाएंगे, जिसमें ज़्यादा पैसा आपका खर्च भी नहीं होगा। ज़्यादा खर्च, ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत भी नहीं है आपको पहले पानी पर। तो जो मैंने ये खाद बताई हैं इन्हीं को लगाइए, ज़्यादा पैसा खर्च इसमें मत कीजिए, क्योंकि बताने को तो मैं भी बता सकता हूँ कि ये खाद लगाओ, दूसरा खाद लगाओ, तीसरा खाद, तो इससे आपके पैसे की बर्बादी होगी, जबकि पहले पानी पर इससे ज़्यादा खाद लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।